हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के एक बड़े मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा आर्सेनल वर्सेस मैनचेस्टर सिटी के बीच। तो ये दोनों क्लब्स प्रीमियर लीग के टॉप टू क्लब्स में काउंट होते हैं। लास्ट सीजन भी इन्होंने टॉप टू में फिनिश किया था, सिटी ने टाइटल जीता था और आर्सेनल रनर अप रही थी। और इस सीजन भी ये दोनों क्लब्स जो है टॉप कंटेंडर माने जा रहे हैं प्रीमियर लीग टाइटल जीतने के। अभी अगर आप पॉइंट्स टेबल देखेंगे तो ये टीम अभी टॉप थ्री के अंदर है। एक टाइम में सिटी अभी नंबर वन पोजीशन में थी, बट टॉटनम ने एक मैच ज़्यादा खेल लिया। अभी कल ही उनका मैच हुआ और वो जीत गए, जिस वजह से वो टॉप में आ गए। सिटी अभी सेकंड स्पॉट में है। सात मैचेस इन्होंने खेले हैं जिसमें बहुत अच्छे अट्ठारह पॉइंट है इनके, सत्रह गोल स्कोर किए और सिर्फ पांच गोल अभी तक कंसीड किए। वही आर्सेनल उनसे जस्ट नीचे है थर्ड स्पॉट में, सात मैचेस में सत्रह पॉइंट है, एक पॉइंट कम है सिटी से, पंद्रह गोल इन्होंने भी मारे और छह गोल कंसीड किए। तो आप टेबल देख के भी समझ गए होंगे दोनों टीम कितनी एक दूसरे के क्लोज है और दोनों टीम का अभी तक परफॉर्मेंस जो है काफ़ी अच्छा रहा है। एक बार मैं आपको दोनों का प्रीवियस मैच का रिजल्ट दिखाता हूं। तो आर्सेनल अपना लास्ट मैच फोर नील से जीत के आ रही है बमौत के against. Saka, Odegaard, Havertz, Ben White सबने इस मैच में एक एक गोल मारा और जो एक असिस्ट था वो भी ओडिगार्ड का था। वहीं सिटी जो है ना अपना last Premier League match surprisingly हारी और ये बहुत बड़ा उलटफेर किया था। वुल्स ने अपने घर में इनको टू वन से हरा दिया, बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था किसी ने कि वुल्स इनको हरा देगी। तो लास्ट मैच में एक उलटफेर हुआ और इस सीजन की जो पहली लॉस थी वो सिटी ने सफर करी, जो एक गोल है उनकी तरफ से जूलियन अल्वारेज ने स्कोर किया था। इस वाले मैच में विनर प्रिडिक्ट कर पाना थोड़ा सा टफ है। दोनों प्रीमियर लीग की टॉप टीम है, दोनों के लिए कई बड़े बड़े स्टार्स खेलते हैं, तो दोनों ही टीम्स एक दूसरे को हराने में केपेबल है। बट मैं यहाँ पे अभी भी स्लाइटली बैक करूंगा सिटी को। ऑल्दो सिटी के दो मेन प्लेयर डिब्राइन और रॉड्री इस मैच में अनअवेलेबल है, लेकिन सिटी अभी भी मेरे अकॉर्डिंग प्रीमियर लीग की बाकी सभी टीमों से एक लेवल ऊपर है और कैसे ना कैसे बड़े मैचेस में एक एज एक मतलब एज कर लेती है टीम। तो इस वजह से अभी के लिए मैं यहाँ पे स्लाइट फेवरेट करते हुए सिटी फेवर की टीम ले आऊंगा। ऑल्दो मैच आर्सेनल के घर में होम सपोर्ट उनके फेवर में होगा। अगर ये मैच ड्रॉ हो जाता है या आर्सेनल सिटी को हरा देती है तो भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा, लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पे स्मॉल लीग में स्लाइट फेवरेट करूंगा मैनचेस्टर सिटी को। अब गाइस सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम या अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले बात करते हैं slight favourite team Manchester City की। तो सिटी मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट टीम है। अभी मैं इनके थोड़े ज़्यादा यानी कि मैं सिक्स या सेवन प्लेयर सिटी के पिक करूंगा। तो इनकी प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। एडरसन मोरास इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर हैं काइल वॉकर, अकेंजी, डियास और नाथन एगी। फिलहाल क्लीन शीट का मुझे चांस किसी का भी नहीं लग रहा, लेकिन स्टिल किसी एक टीम की ज़्यादा क्लीन शीट का थोड़ा सा चांस है इस मैच में तो वो सिटी हो सकती है। तो मैं मैक्सिमम डिफेंडर सिटी के ही पिक कर रहा हूँ और मेरे अकॉर्डिंग ज़्यादा पोजीशन भी सिटी के जो डिफेंडर है वो डोमिनेट करेंगे। तो अभी के लिए जो मैं तीन डिफेंडर सिटी से ले आ रहा हूँ वो है वॉकर, अकेंजी एंड एके। अब अगर आपको बैलेंस बनाना है तब आप सिर्फ दो ही डिफेंडर पिक करना है, एक या दो आप आर्सेनल से भी पिक कर सकते हैं, बट मैं तीन डिफेंडर यहाँ से ले जा रहा हूँ। एके वाले प्लेस में आप डियास ले सकते हैं, लेकिन एके मुझे हेडर में ज़्यादा बेटर लगते हैं एज कंपेयर टू डियास, और इनकी वाली साइड में होंगे साका, तो ये साका को अच्छे से हैंडल करते हैं, तो आई थिंक इनके ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट आ सकते हैं। जबकि वॉकर इस सीजन बहुत अच्छा खेल रहे हैं, अटैक बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, अनड्रॉपेबल है, और अकेंजी भी डियास के कंपेरिजन में ज़्यादा डिफेंसिव सॉलिड है और पासेस वगैरह और हेडर में भी गोल लगा सकते हैं। इस वजह से अभी मैंने जो तीन डिफेंडर लिए वो है वॉकर, अकेंजी और एके, लेकिन आप एके के प्लेस में डियास ले सकते हैं। अगर आपको सिर्फ दो ही ले आना है तब आप वॉकर और अकेंजी के साथ ही जा सकते हैं। कोवाचिच ने अभी तक बहुत ज़्यादा खास किया नहीं है, मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अब सिटी का मिडफील्ड में मेजर मिस रहेगा रॉड्री, और रॉड्री की एब्सेंस में पिछले दो एक मैचेस सिटी के ज़्यादा अच्छे नहीं रहे। रॉड्री बहुत बड़ा लॉस होंगे, जब वो होते हैं वो डिफेंसिव सॉलिडिटी भी देते हैं और मिडफील्ड से गेम कंट्रोल करते हैं, लेकिन आज नहीं है, उनके एब्सेंस में खेलेंगे कोवाचिच के साथ रिको लुइस। रिको लुइस एक अच्छा प्लेयर है, अभी लास्ट मुझे याद है यूसीएल मैच हुआ था लेप्जिग वाला, उसमें इस प्लेयर ने बहुत अच्छा किया था, अटैक भी रेगुलर करता है और डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करता है। तो मे भी मिडफील्ड में किसी एक प्लेयर पे पॉइंट लेना है तो रिको लुइस हो सकता है, लेकिन फिलहाल अभी मैंने कोवाचिच और रिको लुइस दोनों को इग्नोर किया है। हालैंड, अल्वारेज, फिल फोडन, इन तीनों को मैं गारंटीड पिक करूंगा। हालैंड गोल मशीन है, पेनल्टी टेकर है, क्लियर कट कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे। और एक चीज बताऊं मैं आपको, लास्ट दो मैचेस में हालैंड का गोल नहीं आया, तो मेरे अकॉर्डिंग ये ड्यू है, क्योंकि हालैंड के करियर में बहुत कम हुआ सिटी करियर में कि वो एक या दो मैचेस गोललेस रहे, तो हालैंड ड्यू है मेरे अकॉर्डिंग आज इनका अच्छे खासे गोल आ सकते हैं, एक दो इनफैक्ट हो सकता है हैट्रिक आ जाए। बाकी अल्वारेज रेड हॉट फॉर्म में चल रहे हैं और अब तो ये डायरेक्ट फ्री किक में भी अच्छे गोल मार रहे हैं, तो ये भी मस्ट पिक है। और फोडन भी एक गोल स्कोरिंग प्लेयर है, ये भी मस्ट पिक रहने वाले हैं। ग्रिलिश थोड़े से इनकंसिस्टेंट है, अब मिनट्स भी अशून्य हो सकता है, ऑफ डे जाए तो सेकंड हाफ में डोकू आ जाए, तो फिलहाल मैंने ग्रिलिश पिक नहीं किया। मैं भी पढ़ लेना आप ले सकते हैं अगर आपको लग रहा है अच्छा करेंगे, बट अभी के लिए मैंने ग्रिलिश को पिक नहीं किया। तो ये मैनचेस्टर सिटी की इलेवन थी। अभी मैं यहाँ से छह प्लेयर ले आ रहा हूँ, जिसमें मैं वॉकर, अकेंजी, एके को डिफेंस से ले आ रहा हूँ। इसके अलावा मैं ले आ रहा हूँ फोडन, अल्वारेज और हालैंड को। आप पढ़ लेना है तो मिडफील्ड में रिको लुइस जैसे प्लेयर पे पढ़ ले सकते हैं, नहीं तो ग्रिलिश के साथ भी जा सकते हैं। पेनल्टी जो है वो हालैंड लेंगे। और ये मैं आपको अभी तक का दिखा देता हूँ सिटी के स्टेट है, देखिए आठ गोल मारे हालैंड ने, तीन गोल अल्वारेज के हैं, दो गोल रॉड्री के हैं, बाकी सबका एक एक गोल है, तीन तीन असिस्ट अल्वारेज और फोडन के हैं और बाकी सबका एक एक असिस्ट है। तो आप ये गोल स्कोरिंग और असिस्ट के स्टेट देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिलाऊंगा, इस मैच की फाइनल टीम या अपडेट के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट आर्सेनल की। तो राया या रैम्सडेल में कोई एक इनका गोलकीपर होगा। फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ राया होंगे, तो मैं अभी के लिए गोलकीपर आर्सेनल के पिक कर रहा हूँ। मेरे अकॉर्डिंग स्टिल सिटी थोड़ा ज़्यादा अटैक कर सकती है, तो मेरे गोलकीपर है राया। लेकिन आपको लगता है आर्सेनल अपने घर में ज़्यादा अटैक करेगी तो आप सिटी के गोलकीपर एडरसन को ही पिक करके चल सकते हैं। चार इनके डिफेंडर हैं, बेन वाइट, सालिबा, गैब्रियल और जिनचेंको। फिलहाल मैं अभी के लिए कोई भी आर्सेनल का डिफेंडर नहीं ले गया। ऑल्दो मैं सिटी को भी क्लियर कट फेवरेट नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मुझे लगता है वो पोजीशन ज़्यादा डोमिनेट करेंगे और उनके डिफेंडर मुझे Fantasy वाइज ज़्यादा बेटर लगे, इस वजह से मैं सिटी के सारे डिफेंडर ले गया। लेकिन अगर आपको यहाँ से कोई डिफेंडर पिक करना है, आप दोनों फुल बैक्स में किसी एक के साथ जा सकते हैं। वाइट अटैकिंग डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं और लास्ट मैच में तो हेडर में गोल मारा, हेडर में भी सॉलिड है, जबकि जिनचेंको खुद एक फॉर्मर सिटी प्लेयर है। अटैकिंग वाइज ये बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, डिफेंसिव वाइज ओके ओके है। तो अगर आपको जाना है, मेरी number one choice White, second Zinchenko रहेंगे। लेकिन फिलहाल मैं आर्सेनल का कोई भी डिफेंडर लेके नहीं गया। जीएल में आप इनके डिफेंडर ट्राई कर लेना, जो सलीबा गैब्रियल है, लोग हेडर में गोल लगा सकते हैं। मिडफील्ड में मैं ओडिगार्ड को गारंटीड पिक करूंगा। ये आर्सेनल का one of the best player है, बहुत अच्छी फॉर्म में है, goal assist chance create on target हर चीज के पॉइंट देंगे। थॉमस पार्टी में इग्नोर कर रहा हूँ, डिफेंसिव पॉइंट जरूर दे सकता है, मैं इग्नोर कर रहा हूँ। अभी मैं ओडिगार्ड के अलॉन्ग साइड पिक पिक कर रहा हूँ डेक्लन राइस को। मैं इस बड़े मैच में राइस से भी अच्छा खासा डिफेंसिव परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रहा हूं और मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि टैकलिंग इंटरसेप्शन के अच्छे खासे पॉइंट दे और साथ ही साथ राइस जो है क्रिएटिविटी भी ऑफर करते हैं और रैंडम गोल भी स्कोर करते हैं। तो अभी के लिए मैंने ओडिगार्ड और राइस को पिक किया, लेकिन फिलहाल मैंने थॉमस पार्टी को इग्नोर किया है। फॉरवर्ड में साका मस्ट पिक है। वैसे ये रूमर्स थे कि ये इंजर्ड हैं, फुली फिट नहीं है। फिलहाल मैं अज्यूम करो स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करें तो मस्ट पिक है। आर्सेनल के बेस्ट अटैकिंग प्लेयर माने जाते हैं और अगर आप एक ड्रॉ वाली स्कोर लाइन के लिए जा रहे हैं तो वाइस कैप्टनसी के भी टॉप ऑप्शन देंगे। इस पूरे सीजन में अभी तक सात आठ दस मैच जितने भी आर्सेनल ने खेले हैं, सिर्फ एक ऐसा मैच रहा जिसमें साका का गोल असिस्ट में कंट्रीब्यूशन नहीं आया, बाकी सभी मैचेस में इनका गोल या असिस्ट में कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन आया है। तो साका मस्ट पिक है। और हाँ, ये वैसे मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है, बट अभी रिसेंटली कुछ कुछ मैचेस में पेनल्टी ओडिगार्ड भी लेने लगे हैं, रैंडमली ले रहे हैं। वैसे अभी भी मेन चॉइस साका है, लेकिन अगर ओडिगार्ड लेता है तो भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा। लास्ट मैच में तो जो सेकंड वाली पेनल्टी हुई थी वो इन्होंने काया हावर्ट्स को दे दी थी, बट अभी भी मैं मान रहा हूँ main choice penalty taker Saka है और बैकअप है Odegaard. Jesus former City player है, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा इनकंसिस्टेंट लगते हैं। मे भी आपको लगता है इनका गोल असिस्ट आएगा, फॉरवर्ड में कंसीडर कर सकते हो, बट अभी मैंने गेब्रियल हिसूस को इग्नोर किया। अभी मैं ट्रोसार्ड को लेके गया हूँ क्योंकि सिटी डिफेंसिव वाइज ज़्यादा अच्छा नहीं कर रही और मिडफील्ड में रोड्री भी नहीं है, तो मुझे लगता है आर्सेनल एक आध गोल मारेगी। तो ट्रोसार्ड बहुत अच्छा प्लेयर है, फिनिशिंग वगैरह भी अच्छी है इसकी, स्किल्स वगैरह भी अच्छी है, तो मैंने ट्रोसार्ड को अभी के लिए पिक किया। लेकिन एक तरीके से पंट पिक होने वाला है। मे भी अगर आपको लगता है ट्रोसार्ड फ्लॉप होगा तो आप इनके प्लेस में या तो हिसूस पे पॉइंट ले सकते हैं, या कोई डिफेंडर लेना तो वाइट या जिनचेंको में किसी के साथ जा सकते हैं। बट अभी के लिए मैं यहाँ पे एक पॉइंट ले रहा हूँ ट्रोसार्ड पे। तो ये आर्सेनल की इलेवन थी जो मैंने यहाँ से प्लेयर्स पिक किए। मैं गोलकीपर ले गया, मैं राइस और ओडिगार्ड को मिडफील्ड से ले गया और मैं बुकायो साका को पिक करके गया हूँ। बाकी एक बार मैं आपको इनके स्टेट दिखा देता हूँ। ये अभी तक आर्सेनल के स्टेट हैं, चार गोल साका के हैं, तीन गोल ओडिगार्ड के हैं, दो एनकेतिया, बाकी के एक एक है और बाकी सबके दो दो एक एक असिस्ट है। तो आप ये गोल स्कोरिंग और असिस्ट का स्टेट देख लीजिए, इससे जो है आपको टीम क्रिएट करने में अच्छी खासी हेल्प मिल जाएगी। अभी जो मेरी prediction है, मैं या तो एक नैरो टू वन सिटी विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ या मैं एक टू टू ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ। बट अगर ये टू वन आर्सेनल होता है तो भी मुझे सरप्राइज नहीं होगा। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने राया लिए, मैंने तीन सिटी के डिफेंडर लिए, अकेंजी, वॉकर और एकी। एकी वाले प्लेस में आप रूबेन डियास ले सकते हैं। मिडफील्ड में मैंने ओडिगार्ड, साका और राइस को पिक किया आर्सेनल से, और सिटी से मैंने पिक किया फोडन को। फॉरवर्ड में मैंने पिक किया है अल्वारेज, हालैंड और मेरे पॉइंट पे गया ट्रोसार्ड। अब अगर आपको लगता है ट्रोसार्ड फ्लॉप होंगे, गोल असिस्ट नहीं करेंगे, तो आप ट्रोसार्ड के प्लेस में या तो डिफेंस में बेन वाइट या जिनचेंको में किसी एक आर्सेनल के प्लेयर को ले सकते हैं, नहीं तो आप मिडफील्ड में ग्रिलिश पे पॉइंट ले सकते हैं, या आप चाहे तो ट्रोसार्ड वाले प्लेस में ही रिको लुइस के साथ जा सकते हैं। यानी कि ट्रोसार्ड के प्लेस में बहुत सारे हमारे पास ऑप्शन है, फिलहाल मैं ट्रोसार्ड के साथ गया हूँ। हाँ, एक और चीज़ हो सकती है, इस प्लेस में आप चाहे तो गेब्रियल हिसूस पे भी पॉइंट ले सकते हैं। बाकी मुझे लग नहीं रहा कोई चेंजेस करने की जरूरत है, सभी मैंने सेफ प्लेयर ही लिए है। कैप्टनसी में हालैंड को ही दे रहा हूँ। वाइस कैप्टनसी में हमारे पास दो तीन अच्छे ऑप्शन है। अगर आप क्लियर कट सिटी को बैक कर रहे हैं, एल्वारेज बेस्ट वीसी ऑप्शन है, रेड हॉट फॉर्म में फोडन है। अगर आपको लग रहा है क्लोज मैच होगा टू टू थ्री थ्री टाइप का ड्रॉ, तो साका वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन बन जाएंगे। कैप्टनसी के क्लियर कट ऑप्शन हालैंड ही रहने वाले हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।